हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट वेरिएबल्स 1.1 और चैप्टर नंबर वन में है। ओके, वेरिएबल वेरिएबल क्या है? 1.1 पहला, दूसरा क्वेश्चन। इससे पहले वाला वीडियो आपने नहीं देखा, देख लीजिएगा। Before going to the definition of variable, variable के डिफिनीशन को जानने से पहले आइए हम जानते हैं कि ये ओल्ड मैथमेटिक का एक इक्वेशन की तरह है, ठीक है, जो all of us have solved many mathematic questions. आप लोगों ने बहुत सारे मैथमेटिक के कोई इक्वेशंस को सॉल्व किए होंगे सिंस चाइल्डहुड, यानी बचपन से। एज अ एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लेते हैं। कंसिडर द बिलो इक्वेशन, एक कंसिडर करते हैं नीचे इक्वेशन को जो ये है, ठीक, x two plus x square plus two y minus two equal to one, ठीक है। We do we don't have to worry about the use of this equation, हमें चिंता करने की बात नहीं है कि इसे हमें यूज़ करना है। The important thing that we need to understand is that the equation has name. हमें ये जानने की आ, हमें ये जानना चाहिए कि x और y एक नेम है जो आपके वैल्यू जो डाटा फीड करेंगे उसके जगह पर है, ये x और ये y, ठीक है। इसका मतलब है कि x और y एक प्लेस होल्डर है, ये एक प्लेस होल्डर है क्योंकि यहाँ पे मान लीजिए कुछ भी हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए लिख रहा हूँ, जैसे ये टू इंटू टू हो गया minus two equal to one, तो ये एक हो सकता है कि x की जगह पे टू हो, ठीक है। फॉर रिप्रेजेंटिंग डाटा, डाटा को रिप्रेजेंट करने के लिए, डाटा को दिखाने के लिए, सॉल्व करने के लिए। Similarly in computer science programming we need something for holding data and variable is the way to do that, ठीक है। अब इन सब महाभारत की कथा जो है वो एक ही बात है कि वेरिएबल का मतलब ये होता है कि जैसे आप मैथमेटिक्स का ये लिया गया है इसमें कि आप मैथमेटिक्स में जैसे क्वेश्चन सॉल्व करते हो, ठीक, क्वेश्चन आपने सॉल्व की, ठीक है, मैथमेटिक्स का कोई भी क्वेश्चन, तो जैसे आपने ये वाला क्वेश्चन सॉल्व किया तो इसका जो मतलब आएगा, ठीक है, तो वह वो आपका मैथमेटिक्स का इक्वेशन हो गया। लेकिन आपका वेरिएबल में क्या होता है कि आपका कंप्यूटर जैसे प्रोग्रामिंग करता है, जैसे C plus plus, Java, Python, Go, Radon, R, इस सब कई प्रकार के निकले हुए हैं, तो उन सबों के लिए भी ये जैसे एक होल्डिंग डाटा करता है वेरिएबल। कोई भी डाटा है, जैसे आपका एक डाटा है तो आपका बाई चांस मान लीजिए, सॉरी पेन ले लें, आपका एक डाटा है तो ये ए या बी सी में लिखा हुआ आपको दिया गया इक्वेशन टाइप में इक्वल टू डी, तो इसमें आपका वन जो है ये कहाँ पे होगा, इस चीज़ को ये बताता है कि ये एक साधन है आपको देने के लिए, ठीक है। तो ये है वेरिएबल। अब next day next question, okay. अगर मेरा आपको सीरीज अच्छी लग रही है तो subscribe, like, share if you want, और अगर कोई भी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।